हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है संदीप और आप सभी का वेलकम है नथिंग Impossible के यूट्यूब चैनल पर। उम्मीद है आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और आप सभी की तैयारी भी बहुत ही अच्छे तरीके से चल रही होगी। तो दोस्तों, बहुत दिनों से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा था, उसके पीछे बहुत सारे कारण है और एक कारण तो मैंने पहले भी आपसे डिस्कस कर रखा है, बता रखा था कि जो माताजी मेरी हैं उनको बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और वो ठीक नहीं हो रही, उनके ट्रीटमेंट कंटिन्यूस चल रहा है, लेकिन इस बीच एक आध हफ्ते से उनकी प्रॉब्लम्स और भी ज़्यादा बढ़ गई है, चलने फिरने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो रही है। उनको बेसिकली ऑटो इम्यून डिजीज़ है, उसमें रोमेटाइड अर्थराइटिस भी है और भी कई सारी प्रॉब्लम्स उनको है, बहुत ज़्यादा पेन्स और दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है और उसी के ट्रीटमेंट के लिए कंटिन्यूस जो है मुझे हॉस्पिटल या अलग-अलग डॉक्टर्स के पास जाना पड़ रहा है, उसके साथ-साथ चेकअप के लिए जाना पड़ता है। तो कई सारी प्रॉब्लम्स है, उसी को लेकर यहाँ पर आपको मैं वीडियो नहीं प्रोवाइड कर पा रहा था, तो इसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ। लेकिन ये शरीर है तो कुछ ना कुछ इसमें प्रॉब्लम होगी, चाहे यंग बॉडी है या ओल्ड बॉडी है। यंग है तो अगर आप थोड़ा मेंटेन करोगे तो वो सही से चलेगी, लेकिन जैसे जैसे शरीर ओल्ड होता है उसमें दिक्कतें ऑटोमेटिक आने लगती हैं। इसीलिए सबसे पहला काम होना चाहिए आपका कि शरीर के स्वास्थ्य को ठीक रखना, उसके बाद ही आप दूसरा कोई काम कर पाएंगे, चाहे लर्निंग हो या अर्निंग हो, कोई भी आप काम करते हो स्वस्थ शरीर से ही आप सारा काम कर पाएंगे। तो उम्मीद है कि आप भी अपने स्वास्थ्य का अच्छे से ध्यान रख रहे होंगे। तो ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम था जिसके लिए मैं वीडियो आपको प्रोवाइड नहीं कर पा रहा था। बाकी आज से मैं कोशिश करूँगा आपको कि कंटिन्यूस जो है एक सीरीज मैं चालू कर रहा हूँ यहाँ पर previous year के क्वेश्चन की जो है इंपॉर्टेंट है और इसमें जितने भी मैं क्वेश्चन कराऊंगा उनके कुछ न कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स भी मैं आपको बताऊंगा और कुछ डिस्कस भी मैं करूंगा कि 2022 में ये जो क्वेश्चन पूछे गए हैं अलग-अलग तरीके से क्वेश्चन आपसे पूछे जा रहे हैं अलग-अलग यूनिट्स में, तो इन सब के ऊपर थोड़ा बहुत मैं चर्चा करते हुए चलूँगा। बहुत लंबा वीडियो नहीं होगा, लेकिन ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल आपके लिए होने वाली है। अब देखिए ये वीडियो किस, किस पॉइंट ऑफ व्यू से है, तो एग्जाम june 2023 में जो आपका एग्जाम कंडक्ट होने वाला है, अभी तक उसके फॉर्म के लिए कोई भी अपडेट या नोटिफिकेशन नहीं रिलीज किया गया है। जैसे ही कोई अपडेट आएगा वो मैं आपको दे दूंगा, लेकिन क्लियर है कि जून में आपका एग्जाम होगा और इसके डेट को भी मैंने बता दिया क्योंकि एनटीए के द्वारा क्लियर किया गया है। अब देखिए शिक्षण अभिवृत्ति यानी कि टीचिंग एप्टीट्यूड वाले यूनिट से विगत वर्षों में पूछे गए, यानी बेसिकली 2021-22 में अलग-अलग टाइप के जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उनको हम यहाँ पर करने वाले हैं। और ये पार्ट वन है क्योंकि ये सीरीज आपको कंटिन्यूअस मिलेगी और आप अपनी तैयारी को अच्छे तरीके से करते रहिए। मैंने पहले भी बता रखा है कि मैं आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूंगा और बाकी मैंने सिलेबस भी आपके साथ डिस्कस किया है, कैसे आपको प्रिपरेशन करना है वो भी मैंने बताया है और इसके साथ ही साथ मुझसे जितना बन सकेगा वो उतना मैं हेल्प करूंगा। बाकी कोई भी आपको जो है दिक्कत होती है तैयारी करने में आप मुझे बताइएगा, मैं उस प्रॉब्लम को दूर करने का प्रयास करूंगा। बाकी आपने दो चीज़ मुझसे बोली है, एक तो डीआई वाला जो आपका यूनिट है उसको मैं उस पर काम कर रहा हूँ, वो आपको अच्छे तरीके से मैं क्लियर करूँगा कैसे आपको सॉल्व करना है। डिफरेंट टाइप के डीआई के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके साथ ही साथ लॉजिकल रीजनिंग वाले यूनिट को आपने बोला है, वो मैंने कंसिडर किया। दो ये यूनिट के बारे में आप लोगों के द्वारा बोला जा रहा है तो इसको मैं प्रिपेयर कर रहा हूँ, मतलब इसके नोट्स तैयार कर, नोट्स क्या मतलब क्वेश्चन डीआई वाला तो क्वेश्चन के साथ ही मैं सॉल्व कराऊंगा आपको। बाकी लॉजिकल रीजनिंग का जिसमें भारतीय तर्कशास्त्र के संबंध में हेत्वाभास इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है, उनको भी बहुत ही अच्छे तरीके से क्लियर करेंगे। तो ये थोड़ा डिस्क्रिप्शन में मैंने ज़्यादा समय ले लिया। बाकी अभी हम स्टार्ट करते हैं। ये जो क्वेश्चन मैंने यहाँ पर आज पिक किया है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनका आंसर अगर आपको पता होगा तो आंसर भी दीजिएगा, बाकी मैं आंसर भी दूंगा और कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स भी बताते हुए चलूंगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बाकी मैंने बहुत ज़्यादा समय लिया, इसके लिए क्षमा चाहता हूँ। अब क्वेश्चन को हम देखते हैं। अब देखिए सबसे पहला क्वेश्चन जो है आपके स्क्रीन पे है। मैंने इंग्लिश में भी इसको टाइप कर रखा, कुछ क्वेश्चन को इंग्लिश में भी मैंने टाइप किया और कुछ क्वेश्चन आपको हिंदी में भी, मतलब हिंदी इंग्लिश दोनों में मिल जाएंगे। अब देखिए इस क्वेश्चन में पूछा गया जा रहा है कि शिक्षा का वह स्तर जो उच्च कोटि के चिंतन कौशल प्रयोग की मांग करता है। कुछ अलग, देखिए क्वेश्चन अलग अलग वे में, क्वेश्चन अब इतने रिपीट हो चुके हैं, मतलब जो कॉन्सेप्ट है जो आपके सिलेबस में दिया गया है कि वहाँ से क्वेश्चन आपके शब्दों को हेरफेर करके ये क्वेश्चन कईयों बार पूछा गया है। शिक्षा का जो स्तर होता है, टीचिंग के जो लेवल्स होते हैं, इनको मैंने आपको पढ़ा रखा है, यहाँ से क्वेश्चन कईयों बार पूछा गया है, तो इस पॉइंट्स को आपको अच्छे से क्लियर कर रखना है। अब देखिए यहाँ पर बोला क्या जा रहा है कि ये कौन सा लेवल है, स्मृति स्तर का शिक्षण यानी मेमोरी लेवल है, या फिर आपका बोध स्तर का है, या फिर आपका विमर्शी स्तर का शिक्षण है, या फिर आपका रचनात्मक स्तर का ये शिक्षण है। तो आपको बताना है कि शिक्षा का स्तर जो उच्च कोटि के चिंतन कौशल का प्रयोग, प्रयोग की मांग करता है वो कौन सा स्तर आपका होता है। अब देखिए ये क्वेश्चन आपका UGC NET अजरब june 2021 का जो सेशन था आपका, उसका जो एग्जाम 2022 में कंडक्ट हुआ था 5/1/2022 शिफ्ट 1 में ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था टीचिंग एप्टीट्यूड वाले यूनिट से। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से क्वेश्चन कईयों बार पूछा गया है और आगे भी पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। टीचिंग एप्टीट्यूड में ये टॉपिक काफ़ी ज़्यादा फेवरेटेबल है एग्जामिनर्स का। अब देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ये आपका होता है रिफ्लेक्टिव लेवल, यानी कि विमर्शक स्तर का शिक्षण जो है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए तीन लेवल की टीचिंग होती है, एक तो आपका मेमोरी लेवल जिसको स्मृति स्तर बोला जाता है, पहला नंबर मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। दूसरा आपका अंडरस्टैंडिंग लेवल, जहां पर कुछ न कुछ ज्ञान आपके पास हो जाता है क्योंकि मेमोरी लेवल पे आपके दिमाग में ज्ञान को बैठा दिया जाता है, बाकी फिर उन चीज़ों को आप देखते हो तो अंडरस्टैंडिंग हो जाती है, और जब आप चिंतन करने लगते हो उसके बारे में, नए ज्ञान का सृजन करने लगते हो, समस्याओं को सॉल्व, तो वो आपका विमर्शिक स्तर का शिक्षण आपका यहाँ पर हो जाता है। तो ये तीसरा लेवल है, इसके बारे में मैंने आपको पढ़ा रखा है और उम्मीद करता हूँ कि आपको ये अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
एक और क्वेश्चन यहाँ पर इसी क्रम में हमने लिया है टीचिंग एप्टीट्यूड से। जितने भी क्वेश्चन है टीचिंग एप्टीट्यूड से मैं यहाँ पर करा रहा हूँ आपको। तो देखिए इस तरीके के क्वेश्चन कईयों बार पूछे गए हैं। आप previous year के क्वेश्चन जब सॉल्व करेंगे तो आप देखेंगे कि वहाँ पर मैचिंग वाले क्वेश्चन या फिर आपका जो अभिकथन और कारण वाला है, इस तरीके से क्वेश्चन बना के बहुत बार पूछे जा चुके हैं। तो आप देखिए एक कॉलम में जो है आपका मॉडल ऑफ टीचिंग यानी कि अध्यापन का मॉडल दिया गया है और ये मॉडल्स जो है ये जो आपके जो कह सकते हैं प्रारूप है, ये किसके द्वारा डेवलप किया गया है ये आपको बताना है। मतलब पहले आपको मैच कर लेना है, फिर नीचे दिए गए कोड के अनुसार आपको राइट आंसर बताना है। ऐसे ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे परीक्षाओं में, थोड़ा बहुत मॉडिफाई करके कुछ इसमें जो आप देखेंगे, अगर आपने बीएड किया होगा, इसके साथ ही साथ सीटेट या यूपी टेट की तैयारी, मतलब अलग-अलग स्टेट्स की आपने तैयारी की होगी, चाहे बिहार टेट हो गया, चाहे आपका राजस्थान का टेट हो गया, हरियाणा टेट हो गया, तो वहाँ पर साइकोलॉजी वाले सेक्शन में कई सारे मनोवैज्ञानिक हैं जिनको आप पढ़ते हैं, थॉर्नडाइक हैं, पॉलो हैं, कोहलर हैं, इसके साथ साथ और भी कई हैं। तो उनका यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा जिक्र किया गया 2022 के पेपर में टीचिंग एप्टीट्यूड में, तो उनको भी आपको देखना पड़ेगा यहाँ पर। अब आइए इसे हम मैच कर लेते हैं। सबसे पहले आपका क्या दिया गया, पॉजिटिव इंटरप्टेड सॉरी इंटरडेप जो है आपका ये सकारात्मक आत्मनिर्भरता है, ये किसके साथ मैच हो जाएगा, तो ये आपका यहाँ पर डेविड जॉनसन के साथ मैच हो जाएगा। ये किसमें दिया गया है आपका दूसरे नंबर पे यहाँ पर दिया गया है डेविड जॉनसन, ये इनके द्वारा जो है प्रतिपादित किया गया था सात सकारात्मक आत्मनिर्भरता। फिर दूसरा आपका देखिए यहाँ पर संरचित जांच जो है स्ट्रक्चर्ड इंक्वायरी, ये किसके साथ मैच हो जाएगा, तो ये आपका रॉबर्ट स्लोविन के द्वारा मैच कर जाएगा। तो ये कहाँ पर दिए गए हैं, तो आप देखिए ये आपका चौथे नंबर पे यहाँ पर दिए गए हैं, मैंने हिंदी में टाइप नहीं कर पाया हूँ, तो ये रॉबर्ट स्लोविन के द्वारा मैच कर जाएगा यहाँ पर। फिर यहाँ पर आपका जो सी दिया गया भूमिका निर्वाह, ये किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है, तो ये आपका मैच कर जाएगा यहाँ पर फैनी सेफ्टेल के द्वारा, ये आपका मैच हो जाएगा यहाँ पर, ये फैनी सेफ्टेल के द्वारा। फिर इसके बाद से लास्ट में आपका विधि शास्त्रीय जांच, ये किसके साथ मैच हो जाएगा, ये आपका तीसरे के साथ यहाँ पर मैच हो जाएगा। ये आपका डोनल ऑलिवर और जेम्स सेवर के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। तो सिंपली इसी प्रकार से कुछ आपको मैच कर लेना था, तो हमने जैसे मैच किया उसके अकॉर्डिंग आपको देख लेना है कोर्ट में कौन सा विकल्प यहाँ पर आपका राइट आंसर बन जाएगा। तो जैसे हमने मैच किया उसके अकॉर्डिंग जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी। आप देखेंगे ए का आपका क्या हो जाएगा, बी हो गया है, इसके साथ ही साथ बी का आपका क्या है यहाँ पर चौथा है, फिर उसके बाद से सी का क्या हो जाएगा, पहला हो जाएगा आपका, और डी का आपका यहाँ पर तीसरा हो जाएगा। तो इस प्रकार से कुछ आपको मैच करना था और बी ऑप्शन यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये कुछ मॉडल्स थे और उनके डेवलपर यानी कि विकास उन्होंने किया था इन मॉडल्स का, उसी के साथ आपको मैच करना था। तो ऐसे क्वेश्चन कई बार बने हैं, तो इनको आपको देखकर चलना है। आइए आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन को।
अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर थ्री। अब देखिए इसमें पूछा क्या जा रहा है कि अध्यापन के विशिष्ट मॉडलों से विविध प्रकार के विचारों में वृद्धि होते हैं। संकल्पना रचना एक ऐसा मॉडल है जो आगमनात्मक रूप से समस्या समाधान का प्रशिक्षण देता है। संकल्पना निर्माण के चरणों के सही क्रम की पहचान करिए। संकल्पना जो कॉन्सेप्ट है आपका, इसके निर्माण के चरणों का सही क्रम क्या है, यही आपसे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर कुछ विकल्प दिए गए ए बी सी डी करके, इनमें से आपको क्रम में लगाकर नीचे दिए गए विकल्पों के अनुसार अपना राइट आंसर बताना है। और ये भी क्वेश्चन आपका पाँच एक दो हज़ार बाईस को शिफ्ट टू में पूछा गया है। ये सेशन जो है आपका जून 2021 का था और यहाँ पर 2022 में यह पेपर हुआ था। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका आंसर अगर आपको पता है तो आप राइट आंसर कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। एक तो बी आपका हो जाएगा यहाँ पर, मतलब सबसे पहला क्रम अगर हम लगाएं तो बी आपका पहले नंबर पे आ जाएगा ये, जिसमें दिया गया विषय या समस्या की पहचान। फिर उसके बाद से डी आपका दूसरे नंबर पे यहाँ पर आ जाएगा, जिसमें है आपका विषय या समस्या के संगत आंकड़ों की गणना करना। उसके बाद से ए आपका तीसरे नंबर पे आ जाएगा ये, जिसमें दिया गया है जो आ, मेल्स होते हैं, मेल सदस्यों के समान गुणों को श्रेणियों में रखना। और उसके बाद से यहाँ पर सी आपका चौथे नंबर पे यहाँ पर आ जाएगा, यानी कि श्रेणियों के लिए लेवल विकसित करना। रिसर्च के संदर्भ में कॉन्सेप्ट डेवलप जो आपकी संकल्पना है उसके निर्माण की जो सही क्रम है ये आपका हो जाएगा पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, और यहाँ पर सी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए ऐसे क्वेश्चन रिसर्च में भी पूछे जाते हैं। रिसर्च का जो है स्टेप कौन चरण कैसे हैं, क्रम से उसको लगाना है, आपको आगे पीछे करके दे देगा, पूरे चरण नहीं देगा, चार पांच चरण दे देगा, उसको क्रम से आपको लगाना होगा। तो ऐसे क्वेश्चन कई बार बने हैं, तो इसको आपको ध्यान में रखना है। तो उम्मीद है कि आप सभी ने राइट आंसर बताया होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर फोर, ये भी आपका मैचिंग वाला क्वेश्चन है। एक कॉलम में आपका अध्यापन के मॉडल्स, इसी टाइप का क्वेश्चन अभी हमने ऊपर किया था और दूसरे में विकासक दिया गया। मुझे लगता है सेम क्वेश्चन ये लग रहा है जो हमने ऊपर अभी किया था, लेकिन दोनों का डेट अलग अलग है। सेशन जो है एक ही है, जून 2021 का सेशन चल रहा था और पेपर जो 2022 में हुआ था। तो ये जो आपका एग्जाम हुआ है ये चार एक दो हज़ार बाईस को एग्जाम कंडक्ट आपका हुआ था और शिफ्ट आपका यहाँ पर था, शिफ्ट आपका यहाँ पर टू था, शिफ्ट टू में ये क्वेश्चन आपका पूछा गया था और वो क्वेश्चन अभी मैं एक बार दिखा देता हूँ आपको। तो मतलब क्वेश्चन जो है आपसे अलग-अलग शिफ्टों में, क्योंकि मैंने बोला अभी कि कॉन्सेप्ट और टॉपिक्स जो है आपके वही हैं, वहाँ से मॉडिफाई करके जब क्वेश्चन नहीं बन पाते हैं तो क्वेश्चन के शब्दों को बदल कर एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन पूछ लेता है, क्योंकि एक तो दायरा है, बुक है, उतने में से ही या जो सिलेबस है वहीं से क्वेश्चन पूछा जाना है, तो वो आपको यहाँ पर ध्यान रख के चलना पड़ेगा। अब देखिए यहाँ पर हम मैच कर लेते हैं। अभी हमने मैच किया था, सिंपली उसी तरीके से मैच कर लेना है आपको, कुछ इसमें खास बदलाव नहीं करना है आपको। सबसे पहले आपको सकारात्मक परस्पर निर्भरता दिया गया है, तो ये किसके साथ मैच हो जाएगा, ये आपका मैच कर जाएगा यहाँ पर रोजर जॉनसन के द्वारा। रोजर जॉनसन आपका कहाँ पर है आप देख लेना है आपको, ये आपका तीसरे नंबर पर है। फिर उसी प्रकार से यहाँ पर संरचित परीक्षा जो स्ट्रक्चर इंक्वायरी के बारे में अभी ऊपर मैंने बताया था, तो ये आपका मैच किसके साथ मैच हो जाएगा, रॉबर्ट स्लाविन के द्वारा, ये आपका पहले नंबर पे आपका दिया है। फिर सी है आपका ग्रुप इन्वेस्टिगेशन यानी समूह अन्वेषण, ये किसके साथ मैच हो जाएगा, ये जॉन डीवी के द्वारा मैच हो जाएगा चौथे नंबर पे यहाँ पर। और पांचवें नंबर डी जो दिया गया आपका भूमिका निर्वाह, वो आपका दूसरे के साथ मैच हो जाएगा। ये क्रम आपका ऊपर नीचे बस दिया गया है और क्वेश्चन में I think ये भूमिका निर्वाह जो है जॉन डीवी के साथ जोड़ दिया गया, बाकी क्वेश्चन सेम ही है, बस क्रम ऊपर नीचे कर दिया गया। तो अब देख लीजिए कैसे हमने मैच किया है। तो सबसे पहले ए का किसके साथ हमने मैच किया है, ए का तीसरे के साथ, तो ए का आप तीसरा इस तरीके से यहाँ पर कर सकते हैं। फिर उसके बाद से बी का किसके साथ हमने मैच किया है, तो बी का हमने पहले के साथ मैच किया है, तो पहला यहाँ पर बना देते हैं। फिर उसके बाद से सी का किसके साथ हमने मैच किया, सी का हमने चौथे के साथ मैच किया, तो यहाँ पर सी लिखेंगे और उसके बाद से ये आपका हो जाएगा चार नंबर। फिर उसके बाद से डी का आपका किसने मैच किया, तो दूसरे के साथ, तो डी यहाँ बना लीजिए और दूसरे के साथ। इस तरीके से आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। तो ए का तीसरा, बी का पहला और सी का चौथा, तो देख लेना है किसमें बन रहा है, तो ए का दूसरा सॉरी तीसरा और बी का पहला और सी का चौथा, तो ये आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। तो ऐसे आपको मैच करना है, मिलान करना है, बहुत ही आसानी होगी। थोड़ा मैं आज समय ज़्यादा ले रहा हूँ, वीडियो को फास्ट करके आप देख लीजिएगा। प्रॉब्लम्स है और कई सारी दिक्कतें, थोड़ा दिमाग भी वो जो है मतलब प्रॉब्लम्स में को सॉल्व करते करते खुद भी कभी-कभी इंसान डिमोटिवेट हो जाता है। तो बाकी आप इसे फास्ट वे में करके भी देख सकते हैं, चाहे इसको थोड़ा सा ऐसे आगे भगा के जैसे देखते हैं। तो बाकी क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैंने डेट भी बता रखा है कब कब ये पूछा जा रहा है, तो इन टॉपिक को आप अच्छे से क्लियर करिएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर फाइव और ये भी क्वेश्चन आपका यहाँ पर देख सकते हैं चार एक दो हज़ार बाईस को शिफ्ट टू में यहाँ पर पूछा गया है। और ये क्वेश्चन में पूछा क्या जा रहा है कि समीपस्थ विकास के सिद्धांत को किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था, यानी कि Z P D Z P D के सिद्धांत के बारे में पूछा जा रहा है, जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट इस तरीके से है। तो जिन्होंने बीएड किया, सीटेट टूटेट किया होगा, उनको इसके बारे में काफ़ी ज़्यादा मतलब पहले से पता होगा, ऐसा नहीं कि सबको नहीं पता नहीं होगा, पता होगा। वहाँ पर इन साइकोलॉजिस्ट के बारे में काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब इनसे क्वेश्चन जो है आपका शिक्षण अभिवृत्ति में UGC NET में भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो इसका जो राइट आंसर आपका बन जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी, वाइगोत्स्की के द्वारा ये जो आपका दिया गया है जोन ऑफ प्रॉक्सिमल जो डेवलपमेंट है उसका ये थ्योरी दिया गया है। देखिए समीपस्थ, जिसको हिंदी में बोला जाता है समीपस्थ विकास के सिद्धांत को जो रूसी मनोवैज्ञानिक लेव वाइगोत्स्की हैं उनके द्वारा प्रतिपादित किया गया है, जिसमें बालक जो कर रहा है तथा जो करने की क्षमता रखता है उसके बीच के क्षेत्र को संभवित यानी कि समीपस्थ विकास क्षेत्र यानी जेड पी डी को कहा जाता है। तो एक थोड़ा I think पता होगा, नहीं तो मैं थोड़ा सा एग्जाम्पल देके बता सकता हूँ।
देखिए एक लाइन है ये मान लीजिए, और यहाँ तक मान लीजिए ये मैक्सिमम डेवलपमेंट यहाँ पर हो सकता है किसी भी कौशल में या किसी भी क्षेत्र में, ये मैक्सिमम है, मान लीजिए 200 इसको कर सकते हैं, फॉर, फॉर एग्जांपल मैं बोल रहा हूँ। और यहाँ पर जो है बच्चा इतने तक सीखता है, मान लीजिए यहाँ पर इसको मैं 100 कर देता हूँ और इसके बाद से बीच वाला जो है आपका इसको 150 में कर देता हूँ। तो देखिए ये हाईएस्ट है और बच्चा एवरेज यहाँ तक है, मतलब प्रयास कर रहा है 100 तक पहुँच पा रहा है, लेकिन इन दोनों के बीच तक थोड़ा एफर्ट डाल के बच्चे का जो है डेवलपमेंट किया जा सकता है। तो यही आपका क्या है जेडपीडी वाला एरिया। इसी तरीके से कुछ कॉन्सेप्ट है, काफ़ी ज़्यादा डिटेल में इसको जाना जा सकता है, लेकिन मैं समझने के लिए आपको बता रहा हूँ, बाकी आपको पता होगा पहले से ही तो और भी अच्छी बात है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर आपका हो जाएगा option number C, Lev Vygotsky. आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर सिक्स और ये क्वेश्चन आपका कथन वाला है। और यहाँ पर देखिए आपको ब्लूम टैक्सोनॉमी से संबंधित कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, इनको समझना है आपको, then उसके बाद से अपना राइट आंसर देना है। कथन पहले में दिया गया ब्लूम की वर्गीकी यानी उनका जो वर्गीकरण है टैक्सोनॉमी में ज्ञान अवबोध अनुप्रयोग स्तर संज्ञानात्मक अधिगम के उच्च स्तर से संबंधित है। कथन दूसरा है व्यवस्था और चारित्रिकरण भाव, भावनात्मक परिणामों के उच्च स्तर से संबंधित है। तो ये कुछ स्टेटमेंट्स है जो ब्लूम का वर्गीकरण है या ब्लूम टैक्सोनॉमी उससे संबंधित, तो इनको आपको समझना है। उसके बाद से इन चारों विकल्पों में से आपको राइट आंसर देना। और ये भी क्वेश्चन आपका इक्कीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को शिफ्ट वन में पूछा गया है, यहाँ पर एग्जाम डेट दिया गया है, तो इसको भी आप कंसिडर कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। कथन पहला गलत है लेकिन कथन दूसरा आपका सही यहाँ पर हो जाएगा। पहला क्या है कथन आपका गलत हो जाएगा यहाँ पर और कथन दूसरा आपका सही हो जाएगा। व्यवस्था और चारित्रिकरण भावात्मक परिणामों के उच्च स्तर से संबंधित होता है, बाकी कथन पहला गलत है आपका। देखिए ब्लूम की वर्गीकरण या ब्लूम टैक्सोनॉमी में ज्ञान अवबोध और अनुप्रयोग स्तर संज्ञानात्मक अधिगम के निम्न स्तर से संबंधित है, जबकि यहाँ पर उच्च स्तर बोला गया है, इसलिए ये आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। और व्यवस्था और चारित्रिकरण भावात्मक परिणामों के उच्च स्तर से संबंधित है, इसलिए कथन दूसरा हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा यहाँ पर, इसीलिए हमारा option number D right answer है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन। देखिए इसमें पूछा गया जा रहा है कि सार्थक शाब्दिक अधिगम के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था। यहाँ पर आपको बताना है इन चारों विकल्पों में से, और ये भी क्वेश्चन आपका तीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को शिफ्ट वन में पूछा जा चुका है। अब देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। डेविड आसुबेल के द्वारा जो है सार्थक शाब्दिक अधिगम के सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया था। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। देखिए मीनिंगफुल वर्बल लर्निंग के बारे में बोला जा रहा है, सार्थक शाब्दिक अधिगम का जो सिद्धांत है किसके द्वारा दिया गया था, डेविड आसुबेल के द्वारा दिया गया था, ये आपको याद रखना है।
और यह सिद्धांत जो है तथ्य को संदर्भित करता है कि किसी भी प्रकार अधिगमनकर्ता सार्थक शाब्दिक विषय वस्तु सामग्री से कितना सीख सकता है, ये इसके ऊपर पूरी तरीके से सिद्धांत फोकस करता है। तो ये हमारा ऑप्शन डी क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं इसमें। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर एट, और ये भी क्वेश्चन आपका स्टेटमेंट्स के फॉर्म में है। दोनों स्टेटमेंट्स आप देख सकते हैं। पहले में दिया गया कि संकेतों यानी कि शब्द, भाव, भंगिमा, संकेत, बिंब आदि के निर्माण तथा उपयोग की क्षमता पूर्व संक्रियात्मक काल में निष्पादित होती है। तो बेसिकली ये जो आपके चरण दिए गए हैं ये पियाजे के अनुसार, तो उसमें के कुछ स्टेटमेंट्स इसमें मेंशन किए गए उनको आपको ध्यान में रखना है। कथन दूसरे में बोला जा रहा है कि पियाजे के अनुसार पूर्व संक्रियात्मक बच्चों में अहम केंद्रित होने की प्रवृत्ति नहीं होती है। तो दोनों स्टेटमेंट्स को अच्छे से समझना है, उसके बाद से आपको इन चारों विकल्पों में से अपना राइट आंसर देना है। और ये भी क्वेश्चन छब्बीस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस शिफ्ट टू में पूछा जा चुका है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर होगा वो है आप ऑप्शन नंबर सी, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आपका। कथन पहला सत्य है किंतु कथन दूसरा आपका गलत हो जाएगा। कथन पहला क्या है आपका पूरी तरीके से सही है, लेकिन कथन दूसरा आपका गलत हो जाएगा। याद रखना है आपको कि पूर्व संक्रियात्मक चरण जो है पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत का दूसरा चरण है और यह अवस्था दो से सात साल के आसपास की होती है और इस अवधि के दौरान बच्चे प्रतीकात्मक यानी जो चिन्हात्मक जो संकेतात्मक होते हैं उसकी बात की जा रही है, प्रतीकात्मक स्तर का चिंतन करते हैं, लेकिन अभी तक संज्ञानात्मक कार्यों का उपयोग नहीं कर पाते हैं। लेकिन इस अवस्था में संकेतों के निर्माण तथा उपयोग की क्षमता निष्पादित होती है तथा बालकों में अहम केंद्रित का गुण विकसित हो जाता है। इसलिए हमारा कथन पहला क्या है, सत्य हो जाएगा और कथन दूसरा आपका गलत हो जाएगा। उम्मीद है कि आप समझ पा रहे होंगे। ऑप्शन सी यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। इन थ्योरीज को आपको देख लेना है क्योंकि अब यहाँ से क्वेश्चन बन रहे हैं, पहले कम बनते थे, लेकिन जो ये साइकोलॉजिस्ट हैं, चाहे पियाजे हो गए, थॉर्नडाइक हो गए, जैसे कि अभी हमने जेडपीडी वाला देखा था लेव वाइगोत्स्की का, वहाँ से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। इक्कीस, दो हज़ार इक्कीस बाईस में क्वेश्चन देखने को मिले हैं। आइए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर नाइन। देखिए ये भी क्वेश्चन आपका स्टेटमेंट्स के फॉर्म में है। कथन पहला और कथन दूसरा यहाँ पर दिया गया है। कथन पहले में बोला जा रहा है कि विश्वसनीयता का संकेत इस ओर है कि क्या कोई परीक्षण उस चीज़ का मापन करता है जो वह कहता है कि वह मापता है। फिर उसके बाद कथन दूसरे में बोला जा रहा है कि वैधता का संकेत इस ओर है कि क्या कोई परीक्षण सुसंगत रूप से वही या समरूप स्कोर देता है। तो दोनों कथन को आपको यहाँ पर समझते हुए चलना है और उसके बाद से यहाँ पर चारों विकल्पों में से राइट आंसर देना है। और ये भी क्वेश्चन आपका छब्बीस बारह दो हज़ार इक्कीस शिफ्ट वन में पूछा जा चुका है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। यानी कथन पहला और कथन दूसरा दोनों यहाँ पर आपका गलत हो जाएगा। तो याद रखना है कि दोनों ही कथन गलत है यहाँ पर, क्योंकि विश्वसनीयता का संकेत इस ओर है कि क्या कोई परीक्षण सुसंगत रूप में वही या समरूप स्कोर देता है और वैधता का संकेत इस ओर है कि क्या कोई परीक्षण उस चीज़ का मापन करता है जो वह कहता है कि वह मापता है। तो ये बातें सही है यहाँ पर, जबकि ये जो लिखा गया स्टेटमेंट्स वो आपका गलत हो जाएगा, इसीलिए हमारा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर टेन और ये वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा। ये मैचिंग वाला क्वेश्चन है आपका। कॉलम वन में दिया गया है लर्निंग थ्योरी यानी अधिगम से संबंधित सिद्धांत है और कॉलम दो में आपका डेवलपर यानी किनके द्वारा इस सिद्धांत को विकसित किया गया उनका नाम दिया गया है। सबसे पहले हम देख लेते हैं, सबसे पहले आपका क्लासिकल कंडीशनिंग जो थ्योरी है आपका क्लासिकल अनुकूलन का जो सिद्धांत यहाँ पर है वो किसके द्वारा दिया गया था, तो वो जो है आपका यहाँ पर दूसरे के साथ मैच हो जाएगा, इवान पावलोव के द्वारा जो है ये दिया गया था क्लासिकल जो है अनुकूलन का सिद्धांत। अब देखिए बी यहाँ पर दिया गया है आपका क्रिया प्रसूत अनुकूलन का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था, तो ये आपका यहाँ पर बी एफ स्किनर के द्वारा दिया गया था, जो कि आपका नीचे चौथे नंबर पे है, इनके द्वारा दिया गया था क्रिया प्रसूत अनुकूलन का सिद्धांत। उसके बाद से तीसरे नंबर पे है आपका सोशल लर्निंग थ्योरी, सामाजिक अधिगम सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था, तो ये आपका यहाँ पर पहले के साथ मैच हो जाएगा, अल्बर्ट बंडूरा के द्वारा दिया गया था। ये सब सीटेट अगर आपने तैयारी कर सीटेट क्वालिफाई कर रखा होगा, बीएड पढ़ रखा हो, ये सारी चीज़ें आपने पहले से भी पढ़ रखी होगी तो बहुत आसानी होगी। संरचनावाद का यहाँ पर जो है सिद्धांत किसने दिया है, तो ये जो आपका मैच कर जाएगा वो है आपका तीसरे के साथ यहाँ पर लेव वाइगोत्स्की के द्वारा ये दिया गया था। तो सिंपली ऐसे मैच करना था और जैसे हमने मैच किया उसके अकॉर्डिंग जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो है आपका ऑप्शन नंबर तो सी यहाँ पर आपका दिया गया है। तो इस प्रकार से आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था। तो यहाँ पर ये जो है टेन क्वेश्चन आपके कंप्लीट होते हैं और मैं कोशिश कर रहा था या मैं पहले भी मतलब वीडियो बनाने से पहले सोचा था कि मैंने क्वेश्चन के बारे में अच्छे से डिटेल बहुत देना है, लेकिन मैं डिटेल दे नहीं पा रहा हूँ और प्रॉब्लम्स मैंने ऊपर आपसे डिस्कस कर ही लिया है। बाकी जो आगे की वीडियो इस सीरीज के अंतर्गत आने वाली है उसमें मैं प्रयास करूंगा कि हर क्वेश्चन के डिटेल्स को दूंगा। बाकी मैंने यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चन के डिटेल्स को जो है बताने का प्रयास किया। बाकी कोई भी क्वेश्चन आपको डाउटफुल लगता है, क्लियर नहीं होता है, तो आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ये जो मैं सीरीज यहाँ पर स्टार्ट किया हूँ, अलग-अलग यूनिट से मैं आपको previous year के क्वेश्चन कराऊंगा विथ डिटेल के साथ। ये आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाली है आपके एग्जाम में जो जून में कंडक्ट होने वाली है। इसके साथ ही साथ सिलेबस के अनुसार आप अपनी तैयारी करते रहिए और बाकी जैसे ही मुझे मतलब जैसे जैसे समय मिलता है, ये जितने भी प्रॉब्लम्स मेरे ऊपर चल रही हैं, ये लंबे समय की प्रॉब्लम्स थी माता जी के साथ और अभी भी चल रही है। मुझे नहीं लग रहा है कब तक ठीक होगा, क्योंकि मैंने कई सारे डॉक्टर्स को भी बदल दिया है और बहुत लंबे समय से काफ़ी ज़्यादा उसमें एक्सपेंस मतलब पैसे भी खर्च हो रहे हैं, लेकिन अभी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है। देखते हैं कब तक ये ठीक होती है। बाकी समय समय पे आपको वीडियो मिलती रहेंगी, अपडेट भी मिलती रहेंगी, कैसे आपको प्रिपरेशन करना है ये सारी कुछ जानकारी मिलती रहेगी। और अभी तक मान लीजिए आपने बीएड किया है तो अभी सीटेट का फॉर्म निकल के आ रहा है, उसके फॉर्म को आप फिल कर दीजिएगा। अगर आप नहीं क्वालिफाई हैं तो सीटेट का फॉर्म आ चुका है, एक दो दिन पहले ही आया है। मैं ये सब का अपडेट नहीं दिया हूँ। बाकी अगर इससे रिलेटेड आपको कोई जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो सीटेट के फॉर्म को फिल करिए और आप चाहते हैं जैसे कि हायर एजुकेशन में जाना चाहते ही हैं आप तो नेट क्वालिफाई करेंगे, उसके बाद से आप एलिजिबल हो जाएंगे। उसी प्रकार से सीटेट क्वालिफाई करेंगे तो आप प्राथमिक विद्यालय के लिए और माध्यमिक विद्यालय के लिए जो है एलिजिबल हो जाएंगे। किसी भी प्रदेश में केंद्र सरकार की भी वैकेंसी आती है टीचिंग की और इसके साथ ही साथ स्टेट गवर्नमेंट की भी आती है, तो दोनों के लिए आप एलिजिबल हो जाएंगे सीटेट। और बाकी स्टेट गवर्नमेंट भी अपना टेट एग्जाम कंडक्ट कराती है तो उसको भी आप दे सकते हो। तो इससे आपके पास कई सारे विकल्प ओपन हो जाएंगे। अगर आपने सपना रखा है ऊपर हायर एजुकेशन में पढ़ाने का, तो कोई ज़रूरी नहीं है, बहुत सारे लोगों का डायरेक्ट नहीं हो पाता है, तो पहले आप निचले में कुछ जॉब ले लेते हैं, वो प्राथमिक में या माध्यमिक में, टीजीटी पीजीटी में, उसके बाद से वो ट्राई करते रहते हैं और उनका हायर एजुकेशन में बहुत सारे लोगों का हो जाता है। तो ये भी आप जो है प्रारूप अपना सकते हैं, ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। मतलब कुछ ना करने से अच्छा है कुछ मिलता है, करते रहना और आगे बढ़ते रहना। उम्मीद है कि बातें आप समझ पा रहे होंगे। और बाकी जो है वीडियो का सेशन आप सभी को अच्छा लगा होगा। कुछ भी यहाँ पर डाउट होगा, जैसे कि मैंने पहले भी बोला, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। बाकी सेशन कैसा रहा आप जो है कमेंट बॉक्स में कर, आ, लिख के बताइएगा। और वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे लाइक करिएगा। मैंने थोड़ा ज़्यादा समय ले लिया, पंद्रह मिनट में ये वीडियो कंप्लीट हो सकती थी, लेकिन कुछ मैंने अपना दुखड़ा गाया और कुछ जो प्रॉब्लम्स आपको बताया। आ, क्या करें, ये बहुत सारी प्रॉब्लम चल रही थी, मैंने लंबे समय से वीडियो आपको नहीं दिया था, तो ये सारी बातें बतानी बहुत ज़रूरी थी। तो वीडियो का सेशन अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, इसके साथ ही साथ इसे शेयर करिएगा मैक्सिमम दोस्तों के साथ, ताकि उनको भी हेल्प मिल सके। जैसे ही कोई अपडेट निकल कर आती है फॉर्म से संबंधित, वो सारी जानकारी मैं आपको डिटेल में इसी चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करूँगा। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लीजिएगा। बहुत ही ऑथेंटिक जानकारी हम देने का आपको प्रयास करते हैं। यहाँ पर किसी भी प्रकार का अपने हित में लाभ नहीं सोचा जाता है, आपके हित में लाभ सोचकर यहाँ पर काम किया जाता है। बहुत ज़्यादा इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से जैसा कि आप सोच पा रहे होंगे बहुत कुछ नहीं मिलता है, मैं यहाँ पर डिक्लेयर कर दूँगा। और यहाँ पर जो है बेसिकली आपकी हेल्प करने की पूरी तरीके से कोशिश की जाती है। दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।